आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India Anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बड़े ही हर्ष के साथ अवगत करा रहा हूं, एक बढ़िया खुशखबरी है। 6204 मिनी आंगनबाड़ी सेंटरों को मेन आंगनबाड़ी सेंटर के रूप में स्वीकृति मिल गई है। कौन कौन से जिले से कितनी मात्रा में मिनी आंगनबाड़ी सेंटर मेन बने हैं वो भी आपको बताएंगे। और इस खबर के अलावा इस वीडियो में कई जानकारियां लगी हैं, तो प्लीज़ भाइयों बहनों वीडियो को पूरा ध्यान से देख करके जाना। सबसे पहले बात करते हैं राजस्थान सरकार की। निदेशालय से एक बहुत ही खुशखबरी भरा ये आदेश 26 फरवरी को कल ही जारी हुआ है। प्रशासनिक स्वीकृति का ये आदेश है। भारत सरकार के महिला बाल विकास मंत्रालय के पत्रांक नंबर 11 10/5/2023 का लेटर, जिसके द्वारा राज्य सरकार अतिरिक्त वित्तीय भार वहन करने के लिए सहमति प्रदान करती है। तो राज्य में संचालित मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों को आंगनबाड़ी केंद्र में क्रमोन्नत कर दिया जाएगा, जिसकी पालना में वित्त विभाग ने वित्त विभाग की आईडी संख्या दी है। 29/9/2023 से सहमति प्रदान की गई थी। उक्त सहमति के बाद भारत सरकार के महिला बाल विकास मंत्रालय के पत्रांक नंबर 11 7/12/2023 के द्वारा जारी स्वीकृति की पालना में निम्नानुसार स्वीकृत 6204 मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों को मुख्य आंगनबाड़ी केंद्र में क्रमोन्नत यानी अपग्रेड करने की निम्न अध्ययन शर्तों के एतद द्वारा स्वीकृति की जाती है। ऐसे में आप देख सकते हैं जनपदों के नाम दिए हैं और वहां पर कितने मिनी सेंटर को मेन बनाया गया है उनकी संख्या दी गई है। तो आइए एक एक करके देखते हैं। अजमेर जिले में 211 हैं, अलवर में 213 हैं, बांसवाड़ा में 130 हैं, बारां में 255 हैं, बाड़मेर में 490 हैं, भरतपुर में एक सौ उनतीस हैं, भीलवाड़ा में दो सौ इक्यावन हैं, बीकानेर में 175 हैं, बूंदी में एक सौ इक्यानवे हैं, चित्तौड़गढ़ में तीन सौ चौवन हैं, चूरू में 110 हैं, दौसा में 8 हैं, धौलपुर में 85 हैं और डूंगरपुर में 471 हैं, हनुमानगढ़ में 82 हैं, जयपुर में 200 हैं, जैसलमेर में एक सौ तिरसठ हैं, जालौर में तीन सौ छियानवे हैं, झालावाड़ में 204 हैं और झुंझुनू वगैरह में 24 हैं, जोधपुर में 260 हैं, करौली में 101 हैं, कोटा में एक सौ तिरपन हैं, नागौर में एक सौ उनचास हैं, पाली में 145, प्रतापगढ़ में एक सौ उनतालीस, राजसमंद वगैरह में 110, सवाई माधोपुर में 90, सीकर में 93, सिरोही में 46 और श्री गंगानगर में एक सौ अट्ठावन, टोंक में दो सौ अड़तालीस।
उदयपुर में 370। टोटल की बात करें तो 6204 आंगनबाड़ी जो मिनी सेंटर थे उनको मेन में कर दिया गया। अब ये खुशी की बात है वहाँ की कार्यकर्ता बहनों के लिए कि अब वो मेन कार्यकर्ती के जितना जो है पैसा मानदेय पा सकेंगी। ये बहुत ही अच्छी जानकारी है उन 6204 बहनों के लिए और उनके परिवार के सदस्यों के लिए। तो हजारों बहनों के लिए ये खुशी की खबर आज देखने को उनको मिली है। साथ ही साथ आप देख रहे हैं अधीनस्थ कुछ शर्तें भी दी गई हैं। उक्त स्वीकृति सक्षम स्तर से अनुमोदित है। आइए देखते हैं क्या-क्या और चीजें हैं। इसके लिए कुछ शर्तें भी हैं लिखी हैं, जैसे कि उपरोक्तानुसार मिनी आंगनबाड़ी केंद्र को क्रमोन्नत यानी अपग्रेड भारत सरकार के महिला बाल विकास मंत्रालय के निर्देशानुसार जिला उपनिदेशक से प्राप्त सूची एवं उनकी अभिशंसा के अनुसार किया गया है। जिलेवार अपग्रेड आंगनबाड़ी को मुख्य आंगनबाड़ी के रूप में 15 दिन में संचालन कराने का दायित्व संबंधित जिला उपनिदेशक का होगा। तो पत्र जारी हो गया कल। 15 दिन के भीतर ये सब बहनें मेन आंगनबाड़ी यानी मुख्य आंगनबाड़ी के रूप में अपना केंद्र का संचालन करना भी शुरू कर देंगी। इसकी जिम्मेदारी जिला उपनिदेशक की होगी। साथ ही क्रमोन्नत यानी अपग्रेड आंगनबाड़ी केंद्र के लिए मानदेय कर्मियों तथा सहायिका आदि का चयन भी विभागीय दिशा निर्देश के अनुसार उपनिदेशकों, बाल विकास परियोजना अधिकारियों द्वारा करवाया जाना भी होगा। चूंकि आप सब जानते हैं जब तक बहनें मिनी केंद्र पर रहती हैं या मिनी के रूप में रहती हैं तब तक उनको सहायिका यानी हेल्पर नहीं मिलती। अब ये बहनें 15 दिन के अंदर जब मेन में बन जाएंगी तो इनको हेल्पर की भी आवश्यकता होगी, एक हेल्पर भी मिलेंगी। तो इनके लिए अब सहायिका की भर्ती भी वहां पर उन सेंटरों पर देखने को जल्द ही मिल जाएगी। क्रमोन्नत यानी अपग्रेड आंगनबाड़ी केंद्र पर वर्तमान में कार्यरत जो मिनी कार्यकर्ता हैं उनको ही सीधे कार्यकर्ता के पद पर नियुक्ति दी जाएगी। इसके लिए कोई विज्ञप्ति जारी नहीं की जाएगी तथा सहायिका के पद हेतु विज्ञप्ति जारी की जाएगी। यानी जो बहनें मिनी हैं उन्हीं को वहां पर डायरेक्ट मेन बनाया जा रहा है प्रमोशन के माध्यम से। एक तरह से ये ये सब बहनों के नाम आ गए हैं लिस्ट में, यानी पूरा आ गया जनपद में कितनी कितनी बहनें हैं, तो उन सबको मेन बना दिया जाएगा और वहीं पर सेंटर पर सिर्फ और सिर्फ विज्ञप्ति जो भर्ती की निकाली जाएगी वो सहायिका की निकाली जाएगी, मिनी की जो है नहीं निकाली जाएगी या फिर मेन की नहीं निकाली जाएगी। मेन तो हमारी वही मिनी बहन बन जाएंगी और बस उनको सहायिका के लिए भर्ती निकाली जाएगी। संचालित आंगनबाड़ी केंद्र यदि वर्तमान में विभागीय भवन में संचालित हो रहा है तो क्रमोन्नत यानी अपग्रेड के उपरांत भी उसी भवन में संचालित किया जाएगा। अब ये नहीं है कि मिनी से मेन हुई है तो कहीं और उनको मिल जाएगा, नहीं, जहां पर वो मिनी सेंटर चला रही हैं जिस विभागीय भवन में, तो वहीं पर उनका वो सेंटर वैसे ही चलेगा, बस मिनी से मेन हो जाएंगी, पैसा सैलरी मेन वाला, सब कुछ मेन जैसा, और सहायता भी मिल जाएंगी। क्रमोन्नत अपग्रेड आंगनबाड़ी केंद्र की सेवा परिधि क्षेत्र में परिलक्षित समूह एवं लाभार्थियों की संख्या कम हो तो नजदीकी परिक्षेत्र की बस्तियों, मजरों और डाड़ियों को क्रमोन्नत अपग्रेड आंगनबाड़ी की परिधि में सम्मिलित किया जाएगा। क्रमोन्नत अपग्रेड आंगनबाड़ी के लिए बजट एवं अन्य प्रशासनिक कार्य करने हेतु उपनिदेशक, वित्तीय सलाहकार, अतिरिक्त निदेशक इनका अपेक्षित कार्रवाई की जाए, ये भी यहाँ पर दिया गया। क्रमोन्नत अपग्रेड आंगनबाड़ी को राजपोषण पर अपडेट किए जाने के लिए एसीपी उपनिदेशक कंप्यूटर शाखा द्वारा अपेक्षित कार्रवाई की जाएगी। मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों के क्रमोन्नत यानी अपग्रेड के संबंध में किसी भी प्रकार की भिन्नता हो तो संबंधित उपनिदेशक सात दिन में निदेशालय को अवगत कराना भी सुनिश्चित करें। सात दिन की अवधि के पश्चात किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं किया जाएगा और जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी संबंधित उपनिदेशक की होगी। कृष्ण कुणाल शासन में सचिव हैं महिला बाल विकास राजस्थान में, उन्होंने यह आदेश जारी कर दिया। अब देखिए ये चीजें लिखी हुई हैं, उक्त आदेश एक तीन दो हज़ार चौबीस से लागू होगा, यानी ये आदेश जारी तो हो गया है कल 26 फरवरी को, लेकिन ये लागू होगा अभी एक तारीख से, यानी एक मार्च से। तो आने वाले अभी जो है एक तारीख को, अभी जो आ रहा है महीना, एक मार्च से ये आदेश लागू है राजस्थान में। अनीता बहन है राजस्थान से, जिन्होंने जानकारी ऑल इंडिया को प्रसारण के लिए भेजी थी। वहीं एक और खबर है जो उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जनपद से देखने को मिल रही है, ऑल इंडिया को यहाँ पर भेजी गई है। आइए दिखाते हैं। यहाँ पर महाराजगंज जनपद का मामला है। जिलाध्यक्ष छाया भारती, इन्होंने आंगनबाड़ी का हक दिलाने को लेकर सड़क से लेकर सदन तक आवाज बुलंद करने का भरोसा दिलाया है। साथ ही मानदेय वृद्धि और उत्पीड़न को लेकर के सोमवार को आंगनबाड़ी कार्यकर्ती की जिला मुख्यालय पर बैठक हुई। आंगनबाड़ी कर्मचारी व सहायिका एसोसिएशन के बैनर तले आयोजित बैठक में वक्ताओं ने कार्यकर्ताओं को हक दिलाने के लिए सड़क से लेकर सदन तक आवाज बुलंद करने पर जोर दिया है। और वहीं संगठन के जिलाध्यक्ष छाया भारती ने कहा कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ सेवा दे रही हैं, इसके बाद भी सरकार संतोषजनक मानदेय नहीं दे रही है, जबकि अन्य प्रदेशों में कार्यकर्ताओं को तेरह हजार रुपये मानदेय दिए जा रहे हैं। ग्राम प्रधान द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को प्रताड़ित किया जा रहा है, इसे संगठन बर्दाश्त नहीं करेगा। कार्यकर्ती के हक के लिए संगठन सड़क से लेकर सदन तक आंदोलन करेगा। जिला संरक्षक राधेश्याम मौर्य जी ने कहा कि सरकार के बजट में कार्यकर्तियों के मानदेय में वृद्धि करना शामिल नहीं किया गया। तो ये कई चीजें आप देख रहे हैं जो कि निकल के आ रही हैं। वहीं धरने के दौरान या बहनों की बैठक के दौरान का मुख्यालय पर जो ये प्रदर्शन रहा है, तो उसका एक वीडियो भी हमारे पास आया है। वीडियो को जल्द ही हम सुधांशु पटेल चैनल पर लेकर के आएंगे। आंगनबाड़ी बहनों का धरना प्रदर्शन जैसे टाइटल से होगा और बहनों आप सब उसको देखना, लाइक करना, शेयर करना और बहनों की आवाज़ को भी सुनना। मैंने पूरे जोर के साथ वहां पर अपनी आवाज को उठा रही हैं। साथ ही जिला कार्यक्रम अधिकारी बाल विकास गोंडा से एक लेटर हमारे पास है, समस्त सीडीपीओ को वहां पर उन्होंने डीपीओ महोदय ने भेजा है और ये लेटर 26 फरवरी को कल जारी हुआ था। पत्रांक संख्या बीस चौरासी है और ये जो लेटर है वह मनोज कुमार मौर्य जो कि डीपीओ हैं गोंडा के, उन्होंने जारी किया। मामला है छाया एकीकृत ग्राम शहरी स्वास्थ्य एवं पोषण दिवस, जिसको आप जो है सीआईवी एचएसएनडी के नाम से भी जानते हैं, जिस पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ती द्वारा मातृ बाल पोषण परामर्श कॉर्नर बनाए जाने के संबंध में है। तो इसमें आगे लिखा गया है कि यहाँ पर जो विसंधि सत्र हैं यानी सीआई विसंधि सत्र हैं, इन पर सुनियोजित, सुव्यवस्थित एवं लाभार्थी केंद्रित पोषण एवं परामर्श से मातृ बाल पोषण परामर्श कॉर्नर बनाए जाने के निर्देश प्राप्त हुए हैं, जिसमें जहां लक्षित लाभार्थी गर्भवती महिलाएं, धात्री माताएं, जीरो से पाँच वर्ष के बच्चे, इनको पोषण संबंधी सेवाएं एक निश्चित स्थान पर उपलब्ध हो पाएंगी। साथ ही आवश्यकता अनुसार एएनएम इनके द्वारा जांच, स्क्रीनिंग और रेफरल ये व्यवस्थाएं भी देखने को मिलेंगी। साथ ही ये सब बातें दी गई हैं। इसमें कहा गया है कि जहां पर यह छाया एकीकृत ग्राम शहरी स्वास्थ्य पोषण दिवस मनाया जाएगा, वहां पर आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के द्वारा मातृ बाल पोषण परामर्श कॉर्नर बनाए जाने से लाभार्थी केंद्रित सुनियोजित पोषण सेवाएं प्रदान करने के लिए विस्तृत दिशा निर्देश पहले दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो है इन चीज़ों को लेकर के अगर हम बात करें निदेशालय के लेटर की, तो निदेशालय का भी लेटर इस संबंध में 18 सितंबर को जारी हुआ था। समस्त जिलों के डीपीओ लोगों को यह भेजा जा चुका था, जिसमें ये सब बातें कही गई थी और ऑल इंडिया ने इन सब चीज़ों को बखूबी दिखाया भी था। इसी के साथ संलग्नक भी कुछ भेजे गए थे, जिनमें यहाँ पर मातृ एवं बाल पोषण परामर्श कॉर्नर का उद्देश्य क्या है वो दर्शाया गया था। साथ ही और भी तमाम चीज़ें हैं जो कि वहाँ पर जरूरी थी और बताई गई थी। इस सब में मुझे ये एक अच्छा लगा, आइए आपको दिखाते हैं, समझाते हैं इसमें है क्या। इसमें देखो, पोषण परामर्श कॉर्नर का रेखांकित प्रदर्शन दर्शाया गया है। जैसे मातृ बाल पोषण परामर्श कॉर्नर को लेकर के एक यहाँ पर मेज बना दी गई है और मेज पर देखो कई चीजें लिखी हैं। आइए बताते हैं इसका मतलब क्या है। यहाँ पर अन्य सब्जी लिखी है, यहाँ पर फल लिखे हैं, हरे पत्तेदार सब्जी लिखी है, पीली नारंगी गूदेदार फल सब्जी लिखी है, मांस मछली कलेजी ये सब लिखा हुआ है, अंडा लिखा हुआ है, अनाज कंदमूल लिखा हुआ है, दालें और फलियां लिखी हैं, सूखे मेवे लिखे हैं, दूध और दूध से बने पदार्थ लिखे हैं। यानी कुल मिलाकर यह सब चीज़ें का एक पूरा स्टॉल लगाना जैसा नजर आ रहा है कि पोषण कॉर्नर टाइप से बनाया जाएगा, तो ये चीज़ें वहां पर लगाई जाएंगी प्रदर्शनी टाइप से, तो ऐसे बनेगा। अब इसमें मांस है, अंडा है, ये आप सब जानते हैं यूपी में ये चीज़ें अलाउड नहीं है। वैसे वह वो है लेकिन रोक नहीं है, यानी कुल मिलाकर के अगर आप देखें किसी तरह के मेनू में अंडा वगैरह बच्चों को खिलाया विलाया नहीं जाता है, नहीं चलता है, तो पोषण कॉर्नर में ये चीज़ें जो है एक तरह से अगर यूपी की इस समय की मौजूदा हालत की बात करें तो कहीं पर भी कॉर्नर में देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन हाँ, ये जो पीडीएफ टाइप से आई है उसमें ये चीज़ें दर्शाई गई हैं, लेकिन जो ज़रूरी नहीं है कि बहनों को इसके लिए आपको मजबूर नहीं कर रहा कि आप इन चीज़ों को वहाँ पर रखें। तो आप हरी सब्जियां रखें, फल रखें, दाल वाल जो भी है वो अपना रखना चाहें दाल वाल वो रख लें और फलियां अलियाँ रख लें, जो है ये चीज़ें रख सकती हैं। नॉनवेज बहुत से लोग जो है दूर भागते हैं और ठीक नहीं है, तो आप उसको इग्नोर करें। वृद्धि निगरानी कॉर्नर है, इन्फेंटोमीटर है, स्टेडियोमीटर है, वजन मशीन है, ये मशीनें भी वहाँ पर साथ में रखें वजन वजन लेने के लिए। साथ ही और भी कुछ चीज़ें लिखी गई हैं। संलग्नक दो आया है, इसमें कुछ बातें हैं। लक्षित लाभार्थी को दिए जाने वाले आवश्यक पोषण परामर्श है, यानी जो भी आप उनको सजेशन टाइप से देते हैं परामर्श, तो उसके बारे में क्या लिखा गया, लक्षित लाभार्थी दर्शाए गए हैं और आवश्यक पोषण परामर्श दर्शाए गए। जैसे यहाँ पर गर्भवती महिलाओं से रिलेटेड बातें लिखी हैं, एक से तीन माह में जो है क्या परामर्श देने चाहिए, चार से छः माह में क्या, सात से नौ माह में क्या परामर्श देने चाहिए। उसके बाद जब वो धात्री बन जाएं तो जीरो से उनतीस दिन में नवजात शिशु से रिलेटेड क्या परामर्श देने चाहिए, एक से तीन माह के बच्चों के लिए क्या देने चाहिए, चार से छः माह वाले बच्चों के लिए क्या परामर्श देने चाहिए। तो ये कुल मिलाकर के चीज़ें दर्शाई गई हैं। तो आप सब बहनें इन सब बारे में बहुत बार कर चुकी हैं और आप सबको पता है, तो अधिक बताने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट लेकर भी पढ़ सकती हैं। वहीं यहाँ पर पोषण जो है, यहाँ पर परामर्श कॉर्नर देखो ये दर्शाया गया और एक ये दर्शाया गया। थाली भी टाइप से ऐसे ही बनती हैं, हर एक चीज़ें उसमें जो है शामिल की जाए उसको लेकर जोर दिया जाता है। पूनम बहन गोंडा से हैं जिन्होंने जानकारी भेजी थी, उमा कानपुर देहात से आती हैं, फोटो भेजी थी। और आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, धन्यवाद।